मत सोच कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता। हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता। जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं, उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है दो अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे सोलह करंट अफेयर्स क्वेश्चंस। तो ये वीडियो आप पूरा बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ से मैं आपको डेली करंट अफेयर्स की पीडीएफ साथ ही साथ डेली नोट्स भी प्रोवाइड करता हूँ। लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों, मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे करंट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन जो होगा उसको भी ऑन कर लें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करंट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों अब दोस्तों प्लीज़ वीडियो पसंद आया करो तो एक लाइक जरूर किया करें, काफ़ी मेहनत लगती है इस वीडियो तैयार करने में, लगभग चार से पाँच घंटे लग जाते हैं। और प्लीज़ सपोर्ट जरूर कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। सबसे पहले शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, एजुकेशनल वीडियो है तो ज़रूर शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में, ठीक है। टारगेट है आज पंद्रह हज़ार लाइक का, तो फटाफट वीडियो लाइक करके शेयर कर दीजिए। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, नोबेल पुरस्कार रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दो अठारह किन वैज्ञानिकों ने जीता है? जिसका राइट आंसर हो जाएगा जेम्स पी एलिसन और तसाकू होंजो, यानी ये दोनों जेम्स पी एलिसन और तसाकू होंजो। आपको बता दें कि जेम्स पी एलिसन और तसाकू होंजो को ऋणात्मक प्रतिरक्षा विनियमन के अवरोध से कैंसर थेरेपी खोज के लिए नोबेल का चिकित्सा फिजियोलॉजी पुरस्कार सम्मानित किया गया है। और यह पहली बार है कि मी टू के कारण सत्तर वर्षों में कोई साहित्य पुरस्कार नहीं दिया गया है, ठीक है। मी टू घोटाले के कारण सत्तर वर्षों में कोई साहित्य पुरस्कार नहीं दिया गया है। फिजियोलॉजी चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार को Sweden Stockholm Karolinska Institute Nobel Assembly द्वारा सम्मानित किया गया था, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे नोबेल प्राइज़ के बारे में, तो इससे नोबेल प्राइज़ के बारे में आपको सारे फैक्ट बता देते हैं जो गवर्नमेंट एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो आपको बता दें कि नोबेल प्राइज़ जो है अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल की स्मृति में प्रत्येक वर्ष दस दिसंबर को नोबेल फाउंडेशन द्वारा वितरित किए जाते हैं, ठीक है। और जो अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल है, इनका जन्म स्थान स्टॉकहोम स्वीडन में 1833 में, ठीक है। अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल जो कि स्थान, इनका जन्म स्थान स्टॉकहोम स्वीडन में। इसके अलावा आपको बता दें कि वर्ष 1901 से भौतिक शास्त्र, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य, शांति पांच विषयों में क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार दिए जा रहे हैं और अधिकतम तीन लोगों को एक क्षेत्र में पुरस्कार दिया जा सकता है। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि भौतिक शास्त्र एवं रसायन के शास्त्र के में नोबेल पुरस्कार स्वीडिश अकादमी ऑफ साइंस द्वारा दिए जाते हैं, ठीक है, स्वीडिश अकादमी ऑफ साइंस द्वारा।
आपको बता दें कि अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार दिए जाने की शुरुआत 1969 से हुई थी। ठीक है, अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार दिए जाने की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर से 1969 से। इसे अर्थशास्त्र नोबेल स्मृति पुरस्कार भी कहते हैं। और 1969 के बाद अर्थशास्त्र विषय में शामिल होने के बाद कुल छः विषयों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। ठीक है, टोटल छः विषयों में अब दिए जाने लगे जब से अर्थशास्त्र का शुरू हुआ है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे बता दें कि प्रथम भारतीय कौन थे नोबेल पुरस्कार विजेता? प्रथम भारतीय थे रविन्द्रनाथ टैगोर। उनको साहित्य का नोबेल प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय थे उनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए 1913 में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने आपको नोबेल प्राइज से बता रहा हूँ, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? रविन्द्रनाथ टैगोर 1913 में पुस्तक गीतांजलि के लिए। ठीक है, गीतांजलि भी आपको याद रखनी, ये भी पूछा जा सकता है गीतांजलि किसकी, इसके लेखक हैं रविन्द्रनाथ टैगोर जी। ठीक है, तो यहाँ पे अगर बात करें इससे पहले इनको इनको मिला था चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार 2017 में, तो Michael W Young, Michael Rosbash, Jeffrey C Hall दो नोबेल मेडिसिन 2017 में इनको मिला था। ठीक है, तो चिकित्सा को नोबेल पुरस्कार 2018 किन वैज्ञानिकों ने जीता है? James P Allison, Tasuku Honjo. और किस लिए मिला इनको? ऋणात्मक प्रतिरक्षा विनियमन के अवरोध से कैंसर थेरेपी की खोज के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताया, बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट पूछा जाना है ये। तो ये नोबेल प्राइज से रिलेटेड फैक्ट आपको जरूर नोट्स कर लेना है और रिवीजन करते रहना है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगला क्वेश्चन, तुलसीदास बोरकर का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? दोस्तों हाल ही में तुलसीदास बोरकर का निधन हो गया, वह संबंधित हारमोनियम वादक थे। आपको बता दें प्रसिद्ध हारमोनियम वादक पंडित तुलसीदास बोरकर का मुंबई में निधन हो गया है। बोरकर को 2016 में पद्मश्री पुरस्कार और संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और उन्होंने उस्ताद आमिर खान, भीमसेन जोशी और किशोरी आमोनकर जैसे महान गायकों के साथ काम किया था। बोरकर को एकल प्रदर्शनों के साथ साथ भारतीय शास्त्रीय गायकों के साथ उनकी अनूठी शैली के लिए भी जाना जाता था। ठीक है, तो तुलसीदास बोरकर का हाल ही निधन हो गया, वो किस से संबंधित थे? हारमोनियम वादक थे। क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लें तो किस देश में पांचवा विश्व इंटरनेट सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? तो पांचवा विश्व इंटरनेट सम्मेलन आयोजित किया जाएगा चीन में, यानी ऑप्शन बी राइट आपको बता दें चीन नवंबर सात से नौ दो हज़ार उन्नीस को जो तो अपने शहर वुजेन में पांचवा विश्व इंटरनेट सम्मेलन आयोजित करेगा। ठीक है, 2019 में पांचवा विश्व इंटरनेट सम्मेलन आयोजित करेगा। आपको बता दें कि सम्मेलन का विषय रहेगा creating a digital world war mutual trust and collective governance toward a community with a shared future in cyber space. आपको बता दें कि यह सम्मेलन डिजिटल क्षेत्र में आदान प्रदान, पारस्परिक शिक्षा, सहयोग और साझाकरण का समर्थन करेगा। तो किस देश में पांचवा विश्व इंटरनेट सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? चीन में। चीन की राजधानी है बीजिंग। चीन के वर्तमान प्रेसिडेंट है वो है शी जिनपिंग। ठीक है, शी जिनपिंग। और पीएम है चीन के वो ले केकियांग।
अगला क्वेश्चन है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई, पीटीआई के नए अध्यक्ष रूप में किसे चुना गया है? तो पीटीआई के नए अध्यक्ष रूप में चुना गया है एन रवि को। किसको? एन रवि को। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि पीटीआई यानी press trust of India Bharat की प्रमुख समाचार संस्था है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 27 अगस्त 1947 में, ठीक है, 27 अगस्त 1947 में पीटीआई की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष रूप में किसे चुना गया है? एन रवि को। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, भारत यूएस सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास निम्नलिखित में से राज्यों में से किन राज्यों में आयोजित किया गया था? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी उत्तराखंड में, ठीक है। तो भारत यूएस सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास निम्नलिखित में से किन राज्यों में से आयोजित किया गया था? तो उत्तराखंड में। उत्तराखंड के बारे में जान लीजिए, उत्तराखंड का जो राजधानी देहरादून, वर्तमान राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य। बेबी रानी मौर्य वर्तमान राज्यपाल, इनके भी हाल ही में नियुक्ति हुई, इसलिए इंपॉर्टेंट है। मुख्यमंत्री है त्रिवेंद्र सिंह रावत। और आपको बता दें संस्कृत से राष्ट्रीय भाषा का दर्जा देने वाला देश का पहला प्रथम राज्य था, ठीक है। संस्कृत को राजकीय भाषा का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य था उत्तराखंड। उत्तराखंड में देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान स्थित है जिसका नाम है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, उत्तराखंड में स्थित है। आपको बता दें कि भागीरथी बांध, टिहरी बांध उत्तराखंड में स्थित है। चिपको आंदोलन के जनक उत्तराखंड से हुआ था, ठीक है, सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में 1973 में चमोली जिले में पर्यावरण रक्षा आंदोलन है चिपको आंदोलन। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान ये वैली ऑफ फ्लावर्स गढ़वाल क्षेत्र में उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। तो उत्तराखंड से रिलेटेड आपको इफेक्ट याद रखना है, अक्सर एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पाँच अक्टूबर शुरू हो रहे मिशन गंगा इस राफ्टिंग अभियान का नेतृत्व कौन कर रहा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बछेंद्री पाल, ठीक है, बछेंद्री पाल कर रही हैं। अब यहाँ पे आपको बता दें बछेंद्री पाल के बारे में, बछेंद्री पाल माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं, ठीक है, और ये उत्तर काशी उत्तराखंड से हैं, उत्तर उत्तराखंड से। 1984 में इन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला बनी थी। और हमारे देश की हर लड़की के लिए बछेंद्री पाल का जीवन एक प्रेरणाजनक है। इनके जीवन से हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिल सकता है, तो ये बहुत इंस्पिरेशनल है, इनके बारे में आप पढ़ सकते हैं। तो पाँच अक्टूबर शुरू हो रहे मिशन गंगा इस राफ्टिंग अभियान का नेतृत्व कौन कर रहा है? कर रही बछेंद्री पाल, ठीक है। और बछेंद्री पाल के बता दें कि 20 महिलाओं सहित 40 सदस्यीय टीम 5 अक्टूबर से एक महीने तक मिशन गंगा राफ्टिंग अभियान चलाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य में 190 करोड़ रुपए के निवेश के साथ आधुनिक खाद्य प्रसंस्करण सुविधाओं और पाइपलाइन परियोजनाओं का उद्घाटन किया है?
करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, गुजरात में। तो आपको बता दें, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने अमूल डेयरी के अत्याधुनिक चॉकलेट संयंत्र का उद्घाटन गुजरात के आनंद ज़िले में मोगार गाँव में 190 190 करोड़ रुपए के निवेश के साथ जो तो किया है, ठीक है, गुजरात में। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, हाल ही में किस राज्य ने पहली बार चाय बागानों में कार्यरत महिलाओं को मातृत्व लाभ दिए जाने की घोषणा की है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। असम ने, ऑप्शन सी करेक्ट है। असम गवर्नमेंट ने चाय बागानों में काम कर रही गर्भवती महिलाओं के लिए मातृत्व लाभ योजना पेशकश करने का वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है, ठीक है, प्रथम भारतीय राज्य असम। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस कंपनी के साथ मिलकर लू रिव्यू अभियान लॉन्च किया है? तो ये किया है गूगल के साथ, ऑप्शन बी। आपको बता दें कि आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने गूगल मैप पर सार्वजनिक शौचालयों का मूल्यांकन और समीक्षा करने हेतु शौचालय समीक्षा अभियान शुरू करने के लिए गूगल के साथ लू रिव्यू हेतु साझेदारी की है। तो ये किया है गूगल के साथ। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, पेट्रोलियम मंत्रालय ने वैकल्पिक ईंधन के उपयोग के तौर पर कंप्रेस्ड बायोगैस को बढ़ावा देने हेतु किस पहल का आरंभ किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन स्टैट। आपको बता दें, स्वच्छता ही सेवा अभियान के अंतिम दिन एक अक्टूबर 2018 को नई दिल्ली में किफ़ायती परिवहन की दिशा में सतत वैकल्पिक स्टेट पहल लॉन्च किया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, विश्व में पहली बार किस देश में टेस्ट ट्यूब तकनीकी द्वारा शेर के शावकों का जन्म हुआ है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर जाएगा ऑप्शन है साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। आपको बता दें दक्षिण अफ्रीका ने हाल ही में टेस्ट ट्यूब तकनीकी द्वारा शेर के शावकों को जन्म में सफलता हासिल की गई और ये शेर शावक कृत्रिम गर्भाधान से पैदा हुए हैं। वर्ल्ड में पहली बार किस देश में टेस्ट ट्यूब तकनीकी द्वारा शेर के शावकों का जन्म हुआ है? साउथ अफ्रीका में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, किस देश ने हाल ही में पहली बार एक साथ हाइपरसोनिक विमान के तीन मॉडलों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है चाइना। चीन ने हाल ही में पहली बार एक साथ हाइपरसोनिक विमान के तीन मॉडलों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। चीन लगातार अपनी सैन्य क्षमता बढ़ाने में लगा हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चीन। हाल ही में पहली बार एक साथ हाइपरसोनिक विमान के तीन मॉडलों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है चीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, अमेरिका और किस देश के बीच तीस सितंबर दो हज़ार अठारह को नाफ्टा समझौते यानी उत्तरी अमेरिका मुक्त व्यापार समझौते के लिए लेकर सहमति बन गई है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन बी कनाडा। आपको बता दें कि अमेरिका और कनाडा के बीच तीस सितंबर दो हज़ार अठारह को नाफ्टा समझौता यानी उत्तरी अमेरिका मुफ्त व्यापार समझौता को लेकर सहमति बन गई है और इस समझौते में मैक्सिको भी शामिल है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, तुर्की में आयोजित विश्व कप फाइनल में भारतीय तीरंदाज दीपिका कुमारी ने महिलाओं की रिकर्व स्पर्धा में लीजा उनरू को हराकर कौन सा मेडल जीत लिया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, कांस्य पदक। तुर्की में आयोजित विश्व कप फाइनल में भारतीय तीरंदाज दीपिका कुमारी ने महिलाओं की रिकर्व स्पर्धा में लीजा उरून को हराकर कांस्य पदक जीत लिया है, ठीक है? लीजा उरून को हराकर कांस्य पदक जीत लिया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, किस देश के वैज्ञानिकों ने पश्चिमी घाट में छिपकली की दो नई प्रजातियाँ मोन्टाने फॉरेस्ट और स्पिनी हेडेड फॉरेस्ट खोजी हैं? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन डी, इंडिया। भारतीय वैज्ञानिकों ने पश्चिमी घाट में छिपकली की दो नई प्रजातियाँ मोन्टाने फॉरेस्ट और स्पिनी हेडेड फॉरेस्ट खोजी है। ये प्रजाति पिछले 150 वर्षों से गलती से कॉमन गार्डन छिपकली की तरह पहचानी जाती थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हाल ही में समाप्त हुए एशिया क्रिकेट कप 2018 में प्लेयर ऑफ द सीरीज निम्न में से किसे चुना गया? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है शिखर धवन को। दुबई में 28 सितंबर को यूनिमोनी एशिया कप क्रिकेट के फाइनल में भारत ने बांग्लादेश को तीन विकेट से हराकर रिकॉर्ड सातवीं बार का खिताब अपने नाम किया है। मैन ऑफ द मैच रहे बांग्लादेश की तरफ से शतक लगाने वाले लिटन दास 121 रन और मैन ऑफ द टूर्नामेंट रहे शिखर धवन, जिन्होंने टूर्नामेंट में पाँच इनिंग्स खेली और 342 रन बनाए, ठीक है, थ्री फोर्टी टू रन और मैन ऑफ द मैच थे फाइनल में लिटन दास, ठीक है, बांग्लादेश के बैट्समैन। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। चीन के लिए भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? विक्रम मिस्री को। ऑप्शन बी राइट था, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। काफ़ी कम लोग कमेंट करते हैं, पता नहीं क्या रीज़न है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट किया करिए। यदि मैं आपके साथ मेहनत करता हूँ तो आप लोग कमेंट करने में भी कंजूसी करते हैं। तो लगभग लाखों स्टूडेंट देखते हैं। निम्नलिखित खिलाड़ियों में से किसे ट्राइब इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर को नियुक्त किया गया है? ऑप्शन देकर प्लीज़ कमेंट जरूर किया करिए, साथ ही डिटेल में लिखा करिए। और व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं आजकल, इतनी मेहनत करता हूँ उसको लगभग चार पाँच घंटे लग जाते हैं पूरी वीडियो तैयार करने में। प्लीज़ शेयर कर दिया करो और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करके सपोर्ट ज़रूर करो, लाइक ज़रूर कर दिया करो। डिसलाइक भी कुछ लोग करते हैं। एजुकेशनल वीडियो है, क्या मैं इसमें कुछ गलत जानकारी आपको बताता हूँ पता नहीं, डिसलाइक करते हैं तो रीज़न भी बता दिया करिए। एक तो पढ़ाई संबंधित वीडियो शेयर करता हूँ, डिसलाइक करते हैं, खैर ठीक है कोई बात नहीं, पर यदि जिनको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दिया करें दोस्तों, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आप हमारे फेसबुक पेज इंस्टाग्राम को भी लाइक कर सकते हैं। Online Study Point के नाम से आईडी है, वहाँ पे भी बहुत सारे नोट्स और क्विज मैं पोस्ट करता हूँ। टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, सुखी रहिए। जय हिंद, जय भारत।